हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं you like electronics. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 300 वाट 2.1 Amplifier बनाकर दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे ये जो एम्पलीफायर बोर्ड है दोस्तों, ये हमारा 100 वाट प्लस 100 वाट स्टूडियो एम्पलीफायर बोर्ड है। इससे मैं स्पीकर यूज करूँगा जिससे हम साउंड ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये 100 वाट का ये मोनो एम्पलीफायर है जिससे हम Subwoofer को चलाएंगे, जिससे सिर्फ हमारा बेस आएगा। तो ये बहुत ही पावरफुल 2.1 Amplifier होने वाला है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, Subwoofer को चलाने के लिए एक Low Pass filter का ज़रूरत होता है। तो मैंने यहाँ पे एक Low Pass filter का मैंने ये बोर्ड यूज में लिया है। आपके पास अगर कोई अदर बोर्ड है Low Pass filter के लिए तो आप वो भी यूज कर सकते हो। और इस एम्पलीफायर पे दोस्तों आप 10 से 12 इंच तक का भी स्पीकर और Subwoofer बहुत ही इजीली यूज कर सकते हो। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने चौबीस जीरो चौबीस तीन एम्पियर का Transformer लगा दिया और पावरफुल साउंड आएगा, ऐसा नहीं है। अगर अच्छा बेस चाहिए, अच्छा साउंड चाहिए, उसके लिए आपको अच्छा पावर सप्लाई भी देना है। इसमें आपको लगभग तीस जीरो तीस पाँच से लेके आठ एम्पियर तक का Transformer यूज करते हो तो बहुत ही बेटर साउंड होगा। और यहाँ पे जो साउंड के लिए मैं स्पीकर यूज करूँगा वो आप डिस्प्ले पर देख सकते हो। कुछ इस प्रकार का दो स्पीकर होगा जो इस पे चलेगा। और यहाँ पे जो Subwoofer है उसको चलाने के लिए मैं यहाँ पे फ़िलहाल मैं आठ इंच का Subwoofer यूज कर रहा हूँ, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। ये आठ इंच का Subwoofer है, यहाँ पे देखिए। और इसका पीक पावर जो है 200 वाट है और ये Subwoofer सीरीज में आता है। स्वीटन का ये आठ इंच का Subwoofer है। तो आइए इसका कनेक्शन करना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे इस एम्पलीफायर बोर्ड का कनेक्शन करूँगा। तो देखिए, इस एम्पलीफायर को अगर आप यहाँ पे देखिए तो चार ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, जो दो ट्रांजिस्टर मिलके एक चैनल तैयार करता है। तो इसमें चार ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। तो यहाँ पे एक चैनल हो गया और एक चैनल यहाँ पे हो गया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसमें मैं सिर्फ साउंड के लिए जो स्पीकर होता है उसको यूज में लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए, इसमें मैं आपको कनेक्शन थोड़ा बता देता हूँ। और इस दोनों बोर्ड पे कहीं पे रेक्टिफायर नहीं है, आपको अलग से बनाना पड़ेगा। मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पे देखिए, मैंने कंपोनेंट वगैरह सब रखा हुआ है, कैपेसिटर है, डायोड है, ये सब मैंने रखा हुआ है। मैं आगे आपको स्टेप बाय स्टेप सभी कनेक्शन बताते जाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए, इसमें आपको सप्लाई कहाँ पे देना है, जैसे बैक साइड में इसके देखें तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्लस देना है, यहाँ पे माइनस देना है और यहाँ पे जीएनडी देना है। ये दोनों बोर्ड सेम है, बस यहाँ पे फ़र्क ये है कि ये स्टूडियो में है और ये मोनो में है, ठीक है।
तो यहाँ पे ड्यूअल सप्लाई देना है तीस ज़ीरो तीस, पाँच से आठ एम्पियर का Transformer आप यूज करें अगर heavy Amplifier बनाना चाहते हैं तो। हालांकि वो चौबीस जीरो चौबीस पाँच एम्पियर भी, भी चल जाएगा, लेकिन तीस जीरो तीस अगर आप यूज करते हो तो बहुत ही अच्छा साउंड का रिस्पॉन्स मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है पावर सप्लाई का कनेक्शन हो जाएगा। आप यहाँ देंगे तो भी, यहाँ देंगे तो भी बात बराबर ही होगा, क्योंकि इसका प्रिंट सभी एक जैसा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्पीकर के लिए यहाँ पे एसपी लिखा हुआ है और एक एसपी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ से स्पीकर आउटपुट ले लेंगे और एक ग्राउंड से ले लेंगे। तो देखिए स्पीकर आउटपुट कहाँ से आएगा, ये जो मोटा वाला दोनों रेजिस्टेंस है तो ये दोनों जहाँ पिन आपस में मिलेगा यहाँ आउटपुट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों मिला हुआ है, यहाँ पे आउटपुट है, तो आप यहाँ से भी ले सकते हो और ग्राउंड ले लेना है। आपको माइनस वाला से नहीं लेना है, आपको जी एन डी से लेना है, ठीक है। उसी प्रकार से दूसरे चैनल पे भी जो है दोनों रेजिस्टेंस का ये पिन मिलता है, तो यहाँ पे एस पी का ये पॉइंट आ जाता है और ग्राउंड यहाँ से ले लेंगे। तो यहाँ से स्पीकर आउटपुट हो गया, ये तो क्लियर हो गया। इसमें ऑडियो इनपुट के लिए यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है इन और एक इन यहाँ पे दिया गया, तो यहाँ पे आप ऑडियो इनपुट का सिग्नल दे सकते हो लेफ्ट और राइट। तो सबसे पहले मैं इसमें पोटेंशियोमीटर लगाऊंगा। तो देखिए इसमें जो मैं पोटेंशियोमीटर लगाऊंगा दोस्तों, यहाँ पे ये डुअल चैनल का रहेगा सैंतालीस के का, और यहाँ पे मैंने दोनों पिन को आपस में शॉर्ट कर रखा है। और यहाँ पे देखिए ये दोनों खुला हुआ है, तो यहाँ पे ऑडियो इनपुट देंगे और यहाँ से आउटपुट होगा। तो इसमें ऑडियो इनपुट मैं ऑडियो पैनल के थ्रू देने वाला हूँ। तो इसमें ऑडियो इनपुट के लिए मैं यहाँ पे कनेक्टर लगा लेता हूँ। ऑडियो इनपुट का कनेक्टर कुछ इस प्रकार से होता है, बीच वाला ग्राउंड होता है और दोनों साइड वाला लेफ्ट और राइट होता है। तो यहाँ पे इस पोटेंशियोमीटर में जो ये दोनों पिन आपस में मैंने एक साथ शॉर्ट किया था, ये ग्राउंड होगा और बाकी इस कनेक्टर का जो दोनों साइड वाला वायर है ये इनपुट में आ जाएगा। ये जो पोटेंशियोमीटर का पहला नंबर पिन है आगे और पीछे उसमें हो जाएगा। तो इसका कनेक्शन मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इस कनेक्टर का जो लेफ्ट और राइट है ये दोनों साइड वाला पिन यहाँ पे पहला नंबर पिन में मैंने कनेक्शन कर दिया है और उसके बाद जो बीच वाला पिन आता है वायर जो है इस पिन में आ जाता है। और दोस्तों मैं यहाँ पे हर एक कनेक्शन को डिटेल्स में इसलिए बताता हूँ ताकि आप लोग अच्छे तरीक़ा से समझ पाएँ। हालांकि मैं सभी वीडियो में पोटेंशियोमीटर का कनेक्शन एक एक करके बताता हूँ, ऐसा नहीं कि बोल दिया और डायरेक्ट करके दिखा दिया। मेरा मानना ये है कि जब तक आप लोग अच्छे तरीक़ा से समझ नहीं पाएंगे तब तक मेरा बताने का कोई मतलब नहीं है। इसीलिए मैं कोई भी कनेक्शन को अच्छे से डिटेल्स में बताना चाहता हूँ, इसीलिए मेरा वीडियो जो है लंबा हो जाता रहता है। तो इस प्रकार से जो है ऑडियो इनपुट का कनेक्शन होगा और बीच वाला ये दोनों पिन जो है खाली हो जाता है, तो यहाँ से तीन वायर निकलेगा, बीच वाला से दो वायर, एक यहाँ से निकल जाएगा। जिस प्रकार से तीन इनपुट होता है उसी प्रकार से तीन आउटपुट होता है। तो यहाँ से तीन वायर कनेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस पोटेंशियोमीटर में कनेक्शन कर दिया है, जो बीच में पिन खाली था, एक यहाँ पे पिन खाली था और दूसरा पिन यहाँ पे खाली था और एक मैंने यहाँ से ले लिया है। तो जो बीच में वायर आएगा उसको ग्राउंड में ले लेंगे और बीच वाला जो दोनों पिन है आगे और पीछे इसको साइड वाला में ले लेना है। इससे ये होगा कि आपको ये याद रहेगा कि बीच वाला ये ग्राउंड है और यहाँ पे ये दोनों हमारा लेफ्ट और राइट है। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था ऑडियो इनपुट के लिए, यहाँ पे देखिए इनपुट यहाँ पे है और एक इनपुट यहाँ पे है और जीएनडी पूरा एक ही है, तो आप कहीं पे भी जो है जीएनडी वाला वायर लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जो है इस प्रकार से ऑडियो इनपुट का कनेक्शन हो जाता है जो इस एम्पलीफायर बोर्ड में जाता है। जीएनडी हमेशा बीच में रहेगा, लेफ्ट और राइट यहाँ पे इनपुट हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम ऑडियो इनपुट सिग्नल देंगे ऑडियो पैनल से, यहाँ पे आप ब्लूटूथ भी लगा सकते हो, मोबाइल का पिन भी लगा सकते हो, कोई सा भी ऑडियो इनपुट का सिग्नल हो आप यहाँ पे देंगे तो इस पोटेंशियोमीटर से कंट्रोल होकर इस बोर्ड में जाएगा। इसके बाद इसका कनेक्शन दोस्तों इस Low Pass filter के साथ होगा। जब हम इसमें दो चैनल इनपुट देंगे लेफ्ट और राइट, तो यहाँ पे हमारा नॉर्मली सॉन्ग चलेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे Subwoofer को चलाने के लिए हमें Low Pass filter में कनेक्शन करना है। तो देखिए Low Pass filter में क्या है, इनपुट यहाँ पे दिया गया है, पावर सप्लाई के लिए यहाँ पे दिया गया है और आउटपुट के लिए यहाँ पे दिया गया है। ऑडियो इनपुट यहाँ पे होगा, लेफ्ट राइट और ग्राउंड। यहाँ पे देख लीजिए ये बीच वाला पिन ग्राउंड है और ये दोनों लेफ्ट और राइट है। तो यहाँ से तीन वायर लेना है और इसी तीनों वायर को कहाँ पे लेकर डालना है, इस पोटेंशियोमीटर के बीच वाले में, जहाँ पे मैंने ये वाला वायर लिया है। तो यहाँ से तीन वायर उठाकर ऑडियो सिग्नल का इसमें डाल देंगे। तो जब हम साउंड कंट्रोल यहाँ से करेंगे तो इसके थ्रू यहाँ पे साउंड कंट्रोल होगा। अगर आप चाहते हो कि बेस हमारा अलग से कंट्रोल हो, साउंड अलग से कंट्रोल हो, तब इसमें ऑडियो इनपुट आपको कहाँ से देना होगा, जहाँ पे आपने पहला नंबर पिन इनपुट में दिया है इस कनेक्टर के थ्रू। यहाँ से अगर आप देते हो तो साउंड आपका अलग से कंट्रोल होगा और बेस आपका अलग से कंट्रोल होगा। लेकिन आपने ज़्यादातर देखा है 99% कोई सा भी सिस्टम हो उसमें बेस जो होता है जब तक आपका मेन वॉल्यूम नहीं खुलता है तब तक आप यहाँ से कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो मैं इसी कनेक्शन को देखते हुए ऐसा कनेक्शन करने वाला हूँ कि जब तक मेन वॉल्यूम आप नहीं खोलेंगे तब तक आपका Subwoofer वाला वॉल्यूम काम नहीं करेगा। इसीलिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों, जो Low Pass filter पे जो हमारा तीन पिन इनपुट होगा यहाँ से होगा, यहाँ से तीन वायर ले लेंगे और यहाँ पे इनपुट में डाल देंगे। आप चाहे तो पोटेंशियोमीटर से भी ले सकते हो, नहीं तो आप बोर्ड से भी ले सकते हो। तो मैं डायरेक्ट बोर्ड से ही ले लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे ऑडियो इनपुट में एक कनेक्टर है जो कि इसका वायर बहुत ही बड़ा है, तो मैं इस कनेक्टर का यूज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए बीच वाला इसमें जीएनडी है और ये लेफ्ट और ये राइट है। तो उसी प्रकार से मैं इसका कनेक्शन यहाँ पे कर दूंगा। जो बीच वाला हमारा जो वायर आ रहा है वो हमारा ग्राउंड है, तो ग्राउंड को ग्राउंड के साथ कनेक्शन कर देंगे। जहाँ पे मैंने इस पोटेंशियोमीटर से जो वायर निकला था उसी के साथ मैं यहाँ पे कर देता हूँ।
यहाँ पे ये ग्राउंड का हो जाता है और ये दोनों वायर हमारा लेफ्ट और राइट का हो जाता है। तो यहाँ पे ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें लेफ्ट कौन सा है और राइट कौन सा है, ये दोनों आपस में आप यहाँ पे कनेक्शन कर सकते हो। इसमें कोई माइनस प्लस नहीं होता है, लेफ्ट राइट होता है तो वो ज़्यादा फ़र्क होता नहीं है, आप एक दूसरे में दे सकते हो। तो यहाँ पे एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए, ये जो हमारा पोटेंशियोमीटर है, यहाँ पे ऑडियो इनपुट होगा और इसी ऑडियो इनपुट के थ्रू जो है इस Low Pass filter में जाएगा और यहाँ से Low Pass filter आउटपुट होगा, उसका इनपुट यहाँ पे हो जाएगा। जिसे मैंने आपको बताया था ये दोनों बोर्ड सेम है, बस ये डुअल चैनल है और सिंगल चैनल है। ऑडियो इनपुट होगा यहाँ पे देना है और स्पीकर आउटपुट के लिए यहाँ पे कनेक्टर दिया गया है। तो यहाँ पे जो ऑडियो इनपुट होगा इसमें किसी भी प्रकार का पोटेंशियोमीटर नहीं लगेगा क्योंकि मेरे Low Pass filter पे ऑलरेडी यहाँ पे लगा हुआ है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो आउटपुट का सेक्शन यहाँ पे दिया गया है तो यहाँ से दो वायर लेना है और यहाँ पे डाल देना है। देखिए ये टू पिन वाला कनेक्टर है, तो जो ब्राउन कलर है वो हमारा ग्राउंड में चला जाएगा और जो ब्लैक कलर है वो मेन हमारा ऑडियो इनपुट में होगा। तो यहाँ पे ऑडियो इनपुट के लिए देखिए यहाँ पे दिया गया है, तो ये ग्राउंड है और ये मेन हमारा ऑडियो इनपुट है। तो जो हमारा ब्लैक कलर है वो चला जाएगा मेन ऑडियो इनपुट में और जो ब्राउन कलर है वो चला जाएगा जी एन डी में। तो यहाँ पे ये वाले को मैं निकाल देता हूँ। देखिए जब यहाँ पे मैं जब ऑडियो इनपुट दूंगा उसके बाद यहाँ से Low Pass filter आउटपुट करेगा और यहाँ से जो आउटपुट होगा तो ये यहाँ पे इनपुट हो जाएगा। तो इससे ये होगा कि यहाँ पे सिर्फ बेस आएगा। तो इस प्रकार से कनेक्शन दोस्तों जो है कर लेना है। यहाँ पे जो अभी तक मैंने कनेक्शन किया है वो सिर्फ ऑडियो इनपुट का किया है और Low Pass filter की किया है। इस दोनों में स्पीकर सॉकेट मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। तो इस पे डुअल चैनल का स्पीकर सॉकेट रहेगा और इस पे सिंगल चैनल का स्पीकर सॉकेट रहेगा। तो देखिए डुअल चैनल वाले पे कुछ इस प्रकार का मैंने यहाँ पे स्पीकर सॉकेट लिया है जो कि ये डुअल चैनल का है। तो यहाँ पे एक चैनल का ये वायर है और दूसरे चैनल का ये वायर है। स्पीकर का जो आउटपुट होगा दोस्तों, यहाँ से मैंने स्पीकर आउटपुट के लिए कनेक्शन कर दिया है इस प्रकार से। उसके बाद दूसरे चैनल पे मैं यहाँ पे कनेक्टर लगा लूँगा। तो देखिए ये सिंगल चैनल का ये कनेक्टर है, तो मैं यहाँ पे कनेक्शन कर लेता हूँ इस स्पीकर सॉकेट का। तो यहाँ पे इस प्रकार से आउटपुट हो गया है। तो यहाँ पे ये Subwoofer के लिए आउटपुट होगा और यहाँ पे स्पीकर के लिए आउटपुट होगा। यहाँ पे देखिए तो इस प्रकार से ये हो चुका है। इसके बाद देखिए दोस्तों इसमें मैं पावर सप्लाई का कनेक्शन करने वाला हूँ। तो पावर सप्लाई का कनेक्शन ये दोनों बोर्ड को एक जैसा मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको बताया। यहाँ पे ये ग्राउंड का है और ये माइनस और ये प्लस। तो यहाँ से तीन वायर निकलेगा और डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था, यहाँ पे इसका प्रिंट बना हुआ है। तो यहाँ पे तीन वायर डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगा। तो आइए यहाँ से तीन वायर लेंगे और यहाँ पे कनेक्शन मैं करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक मेरे पास कनेक्टर है जो इस पावर सप्लाई वाले में लग जाएगा, तो मैं इसी कनेक्टर को यूज कर लेता हूँ। अगर आपके पास कनेक्टर नहीं है तो आप डायरेक्ट वायर के थ्रू भी इसमें सोल्डिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं इस वायर के थ्रू ही इसमें मैं कनेक्शन कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसमें कौन सा कलर हमारा किसके लिए यूज होगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो ब्लैक कलर का जो वायर आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ग्राउंड होगा और ये वाला माइनस होगा और ये प्लस होगा। तो मैं यहाँ पे कनेक्शन कर देता हूँ इस बोर्ड के इस साइड में। तो इस प्रकार से यहाँ पे पावर सप्लाई का कनेक्शन हो गया है। तो जैसे हम इसमें पावर सप्लाई यहाँ पे देंगे तो यहाँ पे प्रिंट के थ्रू इस एम्पलीफायर बोर्ड में चला जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों देखिए ये जो हमारा Low Pass filter है इसमें आपको 12 वोल्ट से लेकर 25 वोल्ट तक आप इसमें दे सकते हो, लेकिन यहाँ पे क्या है कि 25 वोल्ट का यहाँ पे कोई सप्लाई बनेगा ही नहीं। तो इसके लिए यहाँ पे एक अलग से पावर सप्लाई बनाना पड़ेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें मैं ऑडियो पैनल के थ्रू इसको मैं चलाने वाला हूँ, तो ऑडियो पैनल को भी 5 वोल्ट चाहिए। तो यहाँ पे जो मैं Transformer यूज करूँगा दोस्तों, ये बाईस जीरो बाईस चार एम्पियर का ये Transformer है। मैंने आपको शुरू में बताया था कि इसमें आपको जो पावर सप्लाई देना है तीस जीरो तीस पाँच एम्पियर से लेकर आठ एम्पियर तक अगर आप Transformer यूज करते हो तो अच्छा साउंड का रिस्पॉन्स मिलेगा। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको चेक करने के लिए मैं ये दिखा रहा हूँ, क्योंकि जो आजकल के बड़े बड़े Transformer आते हैं जैसे चौबीस जीरो चौबीस पाँच एम्पियर, तीस जीरो तीस पाँच एम्पियर, आठ एम्पियर भी आते हैं मार्केट में, अगर आप खोजेंगे तो ईजिली मिल जाएगा। उसमें आपको जीरो और बारह के लिए एक लूप निकाला रहता है। जैसे यहाँ पे देखिए ये तो रेड वाला जो है पावर सप्लाई के लिए हो जाएगा, जिसमें 220 वोल्ट एसी सप्लाई देंगे। और यहाँ पे देखिए बाईस जीरो बाईस निकल जाता है पावर सप्लाई, और यहाँ पे हमारा जीरो बारह है। ये ज़्यादातर जो है Transformer में इसलिए लूप निकाला रहता है क्योंकि जीरो बारह का यूज जो है सभी एम्पलीफायर में यूज होता है, इसीलिए ऐसा ऑप्शन निकाला जाता है। तो मैं यहाँ पे इसी Transformer से एक पावर सप्लाई बनाऊंगा और इसे चेक करके दिखाऊंगा। हालांकि अगर आप भी यूज करते हो बाईस जीरो बाईस चार से पाँच एम्पियर तो भी चलेगा, लेकिन बहुत लोगों का कहना ये रहता है दोस्तों कि हमारा आवाज़ जो है क्लियर नहीं आता है, बेस फटता है। तो उसको देखते हुए मैंने यहाँ पे आपको बताया कि तीस जीरो तीस जो है आप Transformer यूज करें पाँच से आठ एम्पियर, तो आपका जो स्पीकर हो या Subwoofer हो उसका जो साउंड आएगा दोस्तों बहुत ही क्लियर आएगा और बहुत ही अच्छा सा आएगा, क्योंकि सभी को चलाने वाला यहाँ पे मेन पावर सप्लाई होता है। तो पावर सप्लाई में अगर कोई कमी नहीं रहा तो साउंड में भी कोई कमी नहीं रहा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पावर सप्लाई बना लेता हूँ जिस प्रकार से, उसी प्रकार से आपको बनाना है। तो यहाँ पर मैं ये बाईस जीरो बाईस ले रहा हूँ, आप इसको तीस जीरो तीस समझ के चलिए, उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे एक पावर सप्लाई बनाने वाला हूँ। मैं यहाँ पे इसको साइड कर लेता हूँ और मैं पावर सप्लाई आपको बनाकर दिखाता हूँ, क्योंकि पावर सप्लाई बहुत बड़ा योगदान होता है एम्पलीफायर को चलाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए ये जो रेक्टिफायर है इसका नंबर यहाँ पे देखिए D twenty five S B eight zero. तो ये जो हमारा रेक्टिफायर है दोस्तों बहुत ही हैवी रेक्टिफायर है, ये लगभग 25 एम्पियर और 800 वोल्ट तक ये काम करता है। ठीक है, अगर आपके पास ये डायोड अवेलेबल नहीं है तो 6 एम्पियर वाला जो मोटा डायोड आता है उसको रेक्टिफायर बनाकर आप यूज में ले सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये जो एक साइड एक साइड कट बना होता है ये प्लस होता है और ये माइनस होता है और ये दोनों इसी सप्लाई के लिए होता है। इसमें तो बहुत ही सिंपल कनेक्शन करना होता है, ये ले लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए तिरसठ वोल्ट सैंतालीस सौ यू एफ दो कैपेसिटर लेना है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने आपको बता रहा था कि अगर आपको ऐसा ब्रिज नहीं है तो आप इस प्रकार से चार डायोड को ब्रिज रेक्टिफायर बनाकर यूज में ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसको हटा लूँगा क्योंकि इसको यूज में मैं नहीं लेने वाला हूँ। इस दोनों कैपेसिटर को दोस्तों मैं सीरीज में कनेक्शन करूँगा क्योंकि यहाँ पे ड्यूअल सप्लाई बनने वाला है। तो देखिए ये ये जो हमारा कैपेसिटर है इसका ये माइनस वाला पॉइंट है और ये प्लस वाला पॉइंट है। तो ये प्लस वाला पॉइंट चला जाएगा माइनस में। देखिए इधर माइनस है तो मैं यहाँ पे कनेक्शन कर दूंगा। देखिए ये माइनस है और ये प्लस है, तो प्लस वाला जाएगा फिर माइनस में, यहाँ पे आ जाएगा प्लस। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इसका कनेक्शन कर लेता हूँ इसके साथ। इस प्रकार से कनेक्शन करने से दोस्तों ये वाला जो पॉइंट है ये हमारा ग्राउंड बन जाता है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे ये वाला पॉइंट माइनस हो जाता है और ये प्लस हो जाता है और ये ग्राउंड हो जाता है। तो ये हमारा रेक्टिफायर है दोस्तों, इसका जो प्लस है यहाँ पे मैं लगा दूंगा और माइनस को माइनस में लगा दूंगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इस रेक्टिफायर को मैंने यहाँ पे लगा दिया है। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये जो पिन मैंने ऊपर मोड़ रखा है इसमें Transformer का जो एसी वाला सप्लाई होता है, जैसे यहाँ पे 30 और 30 यहाँ पे आ जाएगा, 0 यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ये हमारा रेक्टिफायर बनके तैयार हो चुका है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये Transformer का ये दोनों तीस जीरो तीस समझ लीजिए और ग्राउंड वाला यहाँ पे चला जाएगा और रेक्टिफायर के थ्रू यहाँ पे प्लस और माइनस चला जाता है। और यहाँ पे ये जो कट बना हुआ है ये प्लस को दर्शाता है और यहाँ पे ये माइनस को। इसमें मैंने आपको दिखाया था जीरो बारह, ये रेड वाले को छोड़कर यहाँ पे ये जीरो और बारह का यहाँ पे ऑप्शन आता है। तो इसमें छोटा सा एक रेक्टिफायर लगाएंगे तो यहाँ से हमारा बारह वोल्ट तैयार करेगा। दोस्तों यहाँ पे रेक्टिफायर है छोटा सा जो कि मैंने जीरो बारह के लिए यूज में लेने वाला हूँ। ये बहुत ही सिंपल तरीका से यहाँ पे बन जाता है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों अगर इस प्रकार का डायोड आपके पास नहीं है, चार हज़ार सात डायोड का रेक्टिफायर बना के आप यहाँ पे बारह वोल्ट डीसी बना सकते हो। तो यहाँ से दो वायर निकल जाएगा जीरो बारह के लिए और उसके बाद यहाँ पे एम्पलीफायर के लिए यहाँ पे तीन वायर निकल जाएगा। तो आइए सबसे पहले मैं यहाँ से तीन वायर निकालता हूँ जो एम्पलीफायर में दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे तीन कलर मैंने वायर ले लिया है। जो जी एन डी होगा उसके लिए मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर को यूज में ले लिया है।
और सप्लाई का जो वायर रखना है दोस्तों वो भी हैवी रखना है। और प्लस का कनेक्शन यहाँ पे हो जाएगा और माइनस के लिए यहाँ पे। तो यहाँ पे ये ड्यूअल सप्लाई है, तो यहाँ से तीन वायर आउटपुट होगा। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा ग्राउंड है और ये हमारा माइनस प्लस है। तो इसका कनेक्शन मैं बोर्ड पे कर लेता हूँ। देखिए ये जो हमारा मेन बोर्ड है यहाँ पे मैं सप्लाई देने वाला हूँ, तो मैं इस साइड से कर लेता हूँ। देखिए ये वाला, तो जहाँ पे जी एन डी है तो यहाँ पे मैं जी एन डी कर देता हूँ। इस प्रकार से मैंने जी एन डी यहाँ पे कर दिया है। और जो माइनस प्लस है मैं यहाँ पे भी कर सकता हूँ, लेकिन वायर यहाँ पे जी एन डी का छोटा है इसलिए मैंने इधर कर दिया, और जो माइनस प्लस है इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ। अच्छा, तो ये जी एन डी वाला को यहाँ पे ना करके आप यहाँ पे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ये पावर सप्लाई का हो चुका है, ठीक है। तो जैसे हम इसमें पावर सप्लाई यहाँ पे देंगे तो इस प्रिंट के थ्रू यहाँ पे आएगा, और यहाँ पे जो मैंने वायर कनेक्शन किया था इस वायर के थ्रू यहाँ पे चला जाएगा पावर सप्लाई। तो इस प्रकार से पावर सप्लाई हो चुका है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ये जो हमारा जीरो और बारह, यहाँ पे बारह वोल्ट जो हमारा निकलेगा, तो यहाँ से दो वायर लेंगे और यहाँ पे लगा देंगे। ये जो हमारा पावर सप्लाई के लिए यहाँ पे कनेक्टर अभी खाली है Low Pass filter में, तो यहाँ पे लगा देंगे। तो आइए यहाँ से दो वायर लेकर माइनस प्लस को देखते हुए यहाँ पे लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक और कनेक्टर है, तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, अगर ये कनेक्टर काम आ जाएगा तो इसी को मैं यूज में ले लूँगा। तो यहाँ पे ये कनेक्टर इसमें तो लग गया है, लेकिन इसका माइनस प्लस देखना होगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जहाँ पे ब्लैक कलर है वहाँ पे प्लस आ जाता है और जहाँ पे प्लस है वहाँ पे माइनस आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए जहाँ पे ग्राउंड है वहाँ पे रेड कलर आ रहा है और जहाँ पे प्लस है वहाँ पे ब्लैक कलर आ रहा है। तो मैं प्लस में ब्लैक कलर कर लूँगा और माइनस में रेड कलर कर लूँगा। तो यहाँ पे देखिए ये प्लस वाला हमारा इधर है, तो इधर मैं ब्लैक वाला कर लूँगा क्योंकि कनेक्टर में वायर जो है गलत बैठा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जब मैं पावर सप्लाई दूंगा दोस्तों तो ये चला जाएगा इस Low Pass filter पे। इस प्रकार से हो गया। इसमें ऑडियो पैनल में यूज करने वाला हूँ, तो उसके लिए पाँच वोल्ट के लिए हमें जो है एक रेगुलेटर लगाना पड़ेगा। इस प्रकार का एक वोल्टेज रेगुलेटर लेना है जो पाँच वोल्ट रेगुलेट करता है। तो इसका पहला नंबर पिन में प्लस होगा, ये माइनस होगा और ये हमारा पाँच वोल्ट आउटपुट होगा। तो जहाँ पे माइनस प्लस आउटपुट करता है यहाँ पे इसका कनेक्शन कर देंगे। तो देखिए कैपेसिटर का ये वाला प्लस है और ये माइनस है, तो मैं यहाँ पे माइनस प्लस को देखते हुए इसका कनेक्शन कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे रेगुलेटर का जो है कनेक्शन इस प्रकार से मैंने कर लिया है। जैसे इस कैपेसिटर का जो प्लस वाला पॉइंट है तो इसमें ये प्लस चला जाएगा, माइनस वाला है माइनस चला जाएगा। यहाँ पे एक छोटा सा पिन बचा हुआ है, तो यहाँ से पाँच वोल्ट आउटपुट करेगा। तो एक कनेक्टर मैं यहाँ पे ले लूँगा। देखिए ये वाला मैंने कनेक्टर ले लिया है और इसमें लगा देंगे इस मॉड्यूल में, और हम ये देखेंगे कि प्लस कौन सा है और माइनस कौन सा है, उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे इसका कनेक्शन करूँगा।
तो देखिए ये ऊपर में जी एन डी और नीचे वी सी सी है। तो यहाँ पे प्लस वाले को प्लस के साथ कनेक्शन कर देंगे, जहाँ पे इस रेगुलेटर के तीन नंबर पिन यहाँ पे आता है तो ये आउटपुट होगा पाँच वोल्ट। और जो माइनस वाला वायर बचा दोस्तों उसको इस कैपेसिटर के माइनस वाले पे कर लेना है। तो यहाँ पे पाँच वोल्ट ये आउटपुट हो जाएगा। तो पावर सप्लाई का जितना भी कनेक्शन था यहाँ पे हो चुका है। तो आइए सभी को मैं एक साथ अच्छे से सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसको चेक करके। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे टोटल सेटअप कर लिया है। यहाँ पे देखिए ये जो एम्पलीफायर बोर्ड है इसमें मैंने दो स्पीकर जो है कनेक्ट कर रखा है। यहाँ पे एक स्पीकर है और एक स्पीकर यहाँ पे है, जो कि दोनों बॉक्स मेरे साइड में है। और मैं कौन सा स्पीकर यूज कर रहा हूँ आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ये दोनों स्पीकर जो है इस एम्पलीफायर बोर्ड से मैं चला रहा हूँ, जो पाइनर का आप देख रहे हो, वो बहुत ही हैवी स्पीकर होता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस एम्पलीफायर पे मैंने ये आठ इंच का ये Subwoofer को मैं चला रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ये आठ इंच का Subwoofer है और ये स्वीटन का यहाँ पे 200 वाट लगभग इसका पिक पावर होता है, तो ये बहुत अच्छा से काम करेगा इस पर। और बाकी यहाँ पे सभी कनेक्शन तो हो चुका है। तो आइए इसमें मैं पावर सप्लाई देता हूँ और चेक करके दिखाता हूँ कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। इसमें मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और देखिए यहाँ पे इस एम्पलीफायर बोर्ड पे ये जो एलईडी लगे हुए हैं ये भी ग्लो कर रहा है और इसमें भी हल्का सा रेड ग्लो कर रहा है। ये साइड वाला स्पीकर अभी दोनों चल रहा है और यहाँ से बिल्कुल कम है अभी, जो Subwoofer के लिए है। देखिए साउंड अभी यहाँ से कम है। तो दोस्तों यहाँ आपने देखा कि 300 वाट 2.1 Amplifier का ये जो हमारा सेटअप है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है। यहाँ पे जो 8 इंच का ये Subwoofer है, यहाँ पे आप 10 इंच का भी अगर आप लगाते हो तो काफ़ी अच्छा से काम करेगा। और इसमें जो साउंड क्वालिटी है और बेस का जो आपने क्वालिटी देखा वो भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे जो मैंने कनेक्शन किया है कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा से ये काम कर रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों अगर आप 2.1 heavy Amplifier बनाना चाहते हो तो इस प्रकार से आप बना सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।